Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं surti papdi और aloo ki sabji की रेसिपी। झटपट बहुत ही आसानी से बहुत डेलिशियस सब्जी बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। इस सब्जी को बनाने के लिए हमने तीन tbsp तेल गरम कर लिया है और इसमें हाफ़ टीस्पून जीरा ऐड कर देंगे। जीरे के चटकने के बाद हम इसमें प्याज और हरी मिर्च ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ की प्याज को स्लाइसिस में काट लिया है। इसी के साथ हमने एक बड़ी हरी मिर्च को बारीक काट लिया है। आप यहाँ पर छोटी हरी मिर्च का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब प्याज को तेल में तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये लाइट गोल्डन ना हो जाए। तो प्याज का कलर लाइट गोल्डन होने तक हमने इसे तेल में फ्राई कर लिया है और इस स्टेज पर हम इसमें आलू और पापड़ी ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर 100 ग्राम surti papdi ली है और इसके आगे पीछे के किनारों को हमने निकाल लिया है। इसी के साथ हमने एक बड़ी साइज़ का आलू लिया है और आलू को हमने मीडियम साइज़ के टुकड़ों में काट लिया है। हमने यहाँ पर पापड़ी की कंपैरिजन में आलू की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखी है। अब हम गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर पापड़ी और आलू को पाँच मिनट के लिए फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम पर तेल में पाँच मिनट तक फ्राई करने के बाद हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है और टमाटर के सॉफ्ट होने तक इसे भी हम थोड़ा फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टमाटर थोड़े सॉफ्ट होने लगे हैं। अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे एक tsp अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसी के साथ हम इसमें पाउडर मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर शामिल कर देंगे और इसी के साथ हम इसमें शामिल करेंगे हाफ़ टीस्पून नमक। लाल मिर्च पाउडर की क्वांटिटी हमने यहाँ पर कम रखी है क्योंकि हमने इसमें हरी मिर्च भी ऐड की है। अच्छे से मिला लेंगे और मसालों का कच्चापन दूर होने तक हम इसे डेढ़ से दो मिनट तक लो फ्लेम पर भूनेंगे। मसालों की कच्ची स्मेल दूर होने तक हमने इसे डेढ़ से दो मिनट तक पका लिया है। अब हम इस सब्ज़ी को गलाएंगे। तो सब्ज़ी को गलाने के लिए हम इसमें आधा कप पानी ऐड करके अच्छे से मिला लेंगे और अब इसे कवर करके तब तक पकाएंगे जब तक आलू गल ना जाए और बीच में हम इसे चेक कर लेंगे। तो हमने इसे लो फ्लेम पर तब तक पकाया जब तक कि आलू गल ना जाए और इसी के साथ हमारी surti papdi और आलू की मज़ेदार सी सब्ज़ी बनकर तैयार है। आपने देखा कि इसकी रेसिपी कितनी क्विक और सिंपल है। आसान सी रेसिपी के साथ बहुत ही बढ़िया सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाती है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसमें एक चौथाई टीस्पून जीरा पाउडर ऐड करके अच्छे से मिला लेंगे। आप यहाँ पर गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा हरा धनिया भी ऐड कर सकते हैं।
वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।